हेलो बच्चों, राजस्थान यूनिवर्सिटी के बीएससी सेकेंड ईयर में जूलॉजी सब्जेक्ट के फर्स्ट पेपर में हम अकशेरुकी जंतुओं का अध्ययन करते हैं और उसी क्रम में हमने यूनियों के विभिन्न सिस्टम्स का, तंत्रों का अध्ययन किया। आज हम यूनियों में reproductive सिस्टम, जनन तंत्र व उसके जीवन चक्र का अध्ययन करेंगे। अगर हम यूनियों में जनन तंत्र को देखें तो यूनियों में मेल व फीमेल पृथक होते हैं, परंतु किसी भी बाह्य अभिलाक्षणिक जो लक्षण है उनकी अनुपस्थिति में हम आइडेंटिफाई या डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकते कि ये मेल यूनियो है और ये फीमेल यूनियो। गोनेड्स की अगर हम बात करें तो मेल्स में टेस्टिस और फीमेल में ओवरीज गोनेड्स होती हैं, जो कि पाद जो होता है उसके ऊपर विसरल मास में उपस्थित होती हैं और शाखित रूप में ये जनद इंटेस्टाइन कॉइल या जो आंत्र लूप होते हैं उनमें उपस्थित होते हैं। ब्रीडिंग सीजन में यह अत्यधिक स्पष्ट रूप से दिखाई देते हैं, जैसे कि मेल्स में ब्राइट वाइट कलर के और फीमेल्स में ये लाल रंग के हो जाते हैं। तथा जो लाइनिंग होती है एपिथेलियल लाइनिंग इन गोनेड्स की, वो अभिवृद्धित होकर प्रोलिफरेट होकर स्पर्मेटोजोआ और एग्स, मेल्स में तो शुक्राणु और फीमेल्स में अंडाणुओं का निर्माण करते हैं। प्रत्येक जो जनद होते हैं बाहर की ओर जिस वाहिनी से खुलते हैं, मेल्स में इसे वास डिफरेंस कहते हैं और फीमेल में यह अंडवाहिनी या ओविडक्ट होती है। और यह जो जनद वाहिनी होती है मेंटल कैविटी में एक्सक्रीटरी पोर के निकट एक्सहेलेंट साइफन द्वारा बाहर की ओर खुलती है। तथा बाइवेल्व्स में और अन्य बाइवेल्व्स के समान यूनियों में किसी भी प्रकार के सहायक एसेसरी स्ट्रक्चर्स या सहायक रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर नहीं पाए जाते। फर्टिलाइजेशन की अगर हम बात करें, निषेचन की, तो यूनियों में मेल्स जो होते हैं वो एक्सेलेंट साइफन के द्वारा अपने स्पर्म्स फीमेल के निकट जल में त्याग दिए त्याग देते हैं और जहाँ से ये फीमेल में इनहेलेंट साइफन, अंतर्वाही साइफन के द्वारा टिनिडिया तक पहुँचते हैं। टिनिडिया में फीमेल की टिनिडिया में पहुंचकर ये सुप्राब्रैंक वहीं पर फीमेल्स में सेम टाइम पर जब मेल के द्वारा भेजे हुए स्पर्मेटोजोआ शुक्राणु इनहेलेंट साइफन द्वारा फीमेल की टिनिडिया तक पहुंच जाते हैं, उसी समय फीमेल्स द्वारा जो अंडाणु होते हैं वो मेंटल कैविटी की सुप्राब्रैंकियल चैम्बर में त्याग दिए जाते हैं और यहाँ पर जो वाटर ट्यूब्स होती हैं टिनिडिया, जब हमने रेस्पिरेटरी सिस्टम किया था तब हमने गिल्स स्ट्रक्चर में पढ़ा था कि आपस में जंक्शंस के द्वारा जो गिल्स होती हैं, गिल लेमिना होते हैं, लीफलेट्स होते हैं, उनके मध्य जंक्शन द्वारा वाटर ट्यूब्स का निर्माण हो जाता है। तो टिनिडिया के इस इन वाटर ट्यूब्स के अंदर निषेचन होता है। अब निषेचन के पश्चात जो निषेचित अंडे होते हैं वे टिनिडिया की बाह्य जो गिल प्लेट्स होती हैं वहाँ पर आ जाती हैं और ये जो गिल प्लेट्स होती हैं निषेचन के पश्चात अत्यधिक अभिवृद्धित हो जाती हैं और एक ब्रूड पाउच या जिसे हम कह सकते हैं मार्सुपियम धानी के रूप में कार्य करती है, के, के रूप में परिवर्धित हो जाती है। यहाँ पर <clears throat> जो सामान्यतः बाइवेल्व्स होते हैं उनमें फर्टिलाइजेशन के पश्चात एक फ्री स्विमिंग लार्वा जिसे कि ट्रोकोस्फोर लार्वा कहा जाता है, जो कि बाइवेल्व्स मॉलस्कन लार्वा होता है, वो बनता है और जिससे कि वेलिजर लार्वा <clears throat> का निर्माण होता है। परंतु यूनियो में अगर हम देखें तो यहाँ पर वेलिजर लार्वा से थोड़ा सा अधिक विकसित लार्वा डेवलप होता है मार्सुपियम में या धानी के अंदर, जिसे हम कहते हैं ग्लोचिडियम लार्वा। ग्लोचिडियम लार्वा का विकास की विभिन्न अवस्थाएँ इस प्रकार होती हैं। इसमें असमान विदलन के द्वारा मॉर्यूला का निर्माण होता है, क्योंकि विदलन असमान प्रकार का है, अतः दो प्रकार की <clears throat> ब्लास्टोमियर्स बनती हैं। जो स्मॉल साइज होती हैं उन्हें हम माइक्रोमियर्स और जो बड़ी होती हैं उन्हें मैक्रोमियर्स कहते हैं। गैस्ट्रुलेशन के समय जो मैक्रोमियर्स होती हैं वो माइक्रोमियर्स की ओर इन्वेजिनेट हो जाती हैं, अंतर्वलित हो जाती हैं और इस प्रकार एक आर्केंट्रॉन का निर्माण होता है। गैस्ट्रुला के अंदर जब गैस्ट्रुलेशन हो रहा है, जर्म लेयर्स का निर्माण प्रारंभ हो जाता है और इसमें माइक्रोमियर के द्वारा एक्टोडर्म और मैक्रोमियर के द्वारा एंडोडर्म का निर्माण होता है और मध्य में जो गुहिका बनती है, ब्लास्टोसील बनती है, बनती है, जिसे एक स्मॉल आर्केंट्रॉन या एक छोटी कोशिका अवकाशिका बन जाती है। उसके चारों तरफ या ये जो सिलोम होती है, ब्लास्टोसील होती है, इसके चार ये विटलाइन मेम्ब्रेन के द्वारा लिमिटिंग होती है या इसके चारों ओर उपस्थित रहती है। अब गैस्ट्रुलेशन में कुछ ब्लास्टोसील कोशिकाएँ जो होती हैं वो अंदर की ओर शेड ऑफ होके या ब्रांच ब्रांचिंग के द्वारा मीजोडर्म यानी कि तीसरे जनन स्तर का निर्माण करती हैं। तो इस प्रकार से माइक्रोमियर से एक्टोडर्म, मैक्रोमियर से एंडोडर्म और ब्लास्टोसील में गैस्ट्रुलेशन के समय कुछ कोशिकाएँ पृथक होकर मीजोडर्म का निर्माण करती हैं। इसके पश्चात गैस्ट्रुलेशन में मोलस्कन्स में एक गहरी अभिवर्धन के द्वारा, एक कोशिकाओं के समूह के द्वारा शेल ग्लैंड का निर्माण होता है, कवच ग्रंथि का निर्माण होता है, जिसका मुख्य कार्य होता है जो वॉल्व है, वेल्व होते हैं या शेल होता है उसका निर्माण करना। और यह जो ग्लैंड होती है इसके ऊपर एक सीलिया टफ्ट या गुच्छ उपस्थित होता है, जिससे कि इसको स्पष्ट रूप से पहचाना जा सकता है। इसके पश्चात यूनियों में अन्य जो परिवर्तन आते हैं उनमें मुख्य रूप से होते हैं कि जो एम्ब्रियो है उसके बीच में एक दरार या विदर उत्पन्न हो जाती है और इस विदर के पश्चात डोर्सल बॉडी और दो मेंटल लोब्स का निर्माण हो जाता है और दोनों ही मेंटल लोब्स में ब्रश लाइक सेंस ऑर्गन्स की उत्पत्ति होनी प्रारंभ हो जाती है। यहाँ पर सेंस ऑर्गन्स को कैसे पहचाना जाता है? वहाँ पर ब्रिसल्स या ब्रशेस उपस्थित होती हैं, हेयर लाइक स्ट्रक्चर्स की उपस्थिति होती है, जिनसे कि ये जो ग्रुप ऑफ सेल्स हैं ये सेंस ऑर्गन्स का निर्माण करेंगी। और मीजोडर्म जो होती है वो अडक्टर मसल्स का निर्माण करती हैं। इस प्रकार से विभिन्न अंगों का, विभिन्न संरचनाओं का निर्माण होना प्रारंभ हो जाता है और इसी के साथ ही बाइसस ग्लैंड का निर्माण होता है। बाइसस का अर्थ होता है चिपचिपा या वह तंतु या वह धागे समान संरचना जो कि एज एक्टोपैरासाइट बाह्य परजीवी के रूप में इन्हें अपने होस्ट पर चिपकने में सहायता करता है। इन सभी संरचनाओं के निर्माण होने के पश्चात अर्थात क्लेफ्ट बन गया, डोर्सल बॉडी बन गई, सेंस ऑर्गन्स बनने प्रारंभ हो गए तथा बाइसस की अपीयरेंस का अर्थ होता है कि अब यह ग्लोचिडियम लार्वा बन चुका है। अब तक जो लार्वा होता है वह योक पर निर्भर रहता है भोजन के लिए, परंतु जो ग्लोचिडियम लार्वा है अब वह एक पैरासिटिक मोड ऑफ लाइफ के लिए प्रारंभ हो जाता है, वह जीवन यापन के लिए प्रारंभ हो जाता है। अगर हम ग्लोचिडियम लार्वा की संरचना देखें तो यह पॉइंट एक से चार मिलीमीटर तक लंबे होते हैं, जिसके अंदर की शेल और मेंटल मुख्य संरचनाएँ होती हैं। शेल जो होता है त्रिकोणाकार वॉल्व के रूप में होता है, जो कि पृष्ठीय भाग में तो जुड़ा रहता है और अधर भाग में ये फ्री रहते हैं, यानी कि मुक्त रहता है। तथा इसके जो अन्य मुख्य संरचनाएँ होती हैं वो होती हैं कि जो सेंसरी ऑर्गन्स हैं उनमें संवेदी अंगों में ब्रश का ब्रश यानी कि ब्रिसल्स या हेयर लाइक स्ट्रक्चर्स की संरचना और इसी के साथ साथ अडक्टर मसल्स की उत्पत्ति हो जाना तथा बाइसस ग्लैंड की उत्पत्ति उपस्थिति जिसके द्वारा कि ये अपने होस्ट पर आसानी से स्टिक कर सकें, चिपक सकें। अब जो मार्सुपियम है या धानिया है, टिनिडिया की जो गिल प्लेट्स थी उनमें उपस्थित जो ब्रूड पाउच है वहाँ से ग्लोचिडिया को पानी के अंदर एक्सेलेंट साइफन के द्वारा, बहिर्गामी साइफन के द्वारा त्याग दिया जाता है और ये पानी के अंदर बिल्कुल नीचे तलहटी में चले जाते हैं और उसके पश्चात जो फ्रेश वाटर फिशेज होती हैं उनमें अपने तंतु या बाइसस के द्वारा चिपक जाते हैं और इनकी जो विशिष्ट कोशिकाएँ होती हैं उनके सहायता से जो फैगोसिटिक सेल्स होती हैं मेंटल की, उनकी सहायता से ये अपनी होस्ट सेल से जूस या देह जो बॉडी फ्लूइड होते हैं उनको ग्रहण करना प्रारंभ कर देते हैं या नरिशमेंट लेते हैं। यह जो एक्टोपैरासिटिक स्टेज होती है लगभग 10 वीक की होती है, जिसमें कि कायांतरण होता है। इस कायांतरण में कायांतरण से पूर्व जब लार्वा, ग्लोचिडियम लार्वा अपने होस्ट की बॉडी पर उपस्थित होता है तो इसके चारों ओर सिस्ट का निर्माण होना प्रारंभ हो जाता है होस्ट की बॉडी पर स्टिक होने के कुछ समय पश्चात। अब कायांतरण के दौरान कौन-कौन से परिवर्तन आते हैं जिनमें कि मुख्य रूप से sense organs, adductor muscles, mantle larval अवस्था में और बाइसस जो हैं ये लगभग डिसअपियर होने लग जाते हैं और अडल्ट फॉर्मेशन होने तक ये कम्प्लीटली डिसअपियर हो जाते हैं। तथा एक्टोडर्म जो होती है वह अंतर्वलन द्वारा, इन्वेजिनेशन के द्वारा स्टोमोडियम और प्रोक्टोडियम का निर्माण करती हैं। स्टोमोडियम यानी कि मुख और प्रोक्टोडियम गुदाद्वार का निर्माण होता है जो कि आर्केंट्रॉन में खुलती है और आर्केंट्रॉन आगे विकसित होकर एलिमेंट्री कैनाल या आहार नाल का निर्माण करती हैं। और मुख के जो पीछे की ओर मांसल फुट का निर्माण प्रारंभ हो जाता है और फुट से दो पेपिली निकलती हैं, जिन अभिवृद्धियाँ निकलती हैं जो कि लेटर ऑन गिल प्लेट्स में परिवर्धित हो जाती हैं। अब इन सभी संरचनाओं के निर्माण के पश्चात जो होस्ट बॉडी पर सिस्ट का निर्माण हो जाता है लार्वा के चारों तरफ, वो वीक हो जाती हैं और उनके नष्ट होने पर ये बाहर फ्री हो लिविंग या त्याग दिए जाते हैं होस्ट बॉडी से और अडल्ट फॉर्म में आ जाते हैं। इस चित्र में Life cycle को दिखाया गया है। Male Unio, female Unio, male अपने स्पर्मेटोजोआ फीमेल के निकट जल में त्याग देते हैं और यह इनमें टेनिडिया में प्रवेश कर जाते हैं, जहाँ पर इनका जो मार्सुपियम या गिल प्लेट्स होती हैं, आउटर गिल प्लेट्स, वहाँ पर इनका जो डेवलपमेंट है वो प्रारंभ होता है। उसके पश्चात थाउजेंड्स ऑफ ग्लॉचिडिया जो होते हैं, सिंगल को हम ग्लॉचिडियम कहते हैं और प्लूरल शब्द होता है वो ग्लॉचिडिया होता है। हज़ारों की संख्या में इनको त्याग दिया जाता है। बाइसस की जो उपस्थिति है या जो धागे समान संरचना है, इससे ये अपने होस्ट के ऊपर चिपक जाते हैं और इनके चारों तरफ सिस्ट का निर्माण हो जाता है। फैगोसिटिक सेल्स के द्वारा अपने होस्ट से ये पोषण प्राप्त करते हैं और संपूर्ण संरचनाएँ या मेटामॉर्फोसिस पूर्ण होने के पश्चात अडल्ट जो है पुनः फ्री स्विमिंग लाइफ अडॉप्ट कर लेते हैं। तो बच्चों, यह था संपूर्ण यूनियो का परि reproductive सिस्टम, जनन तंत्र और उनकी लाइफ साइकिल। इसके साथ ही अपना टॉपिक यूनियो कंप्लीट होता है। नेक्स्ट टॉपिक में हम नए एनिमल का स्टडी करेंगे। पीडीएफ के रूप में आपको ये नोट्स उपलब्ध करा दिए जाएंगे, इनको ध्यान से पढ़ लेना। Thank you and have a nice time.